ये TVS की victor 3 valve वाली बाइक है। इस बाइक को जब मैं स्टार्ट करता हूँ तो इंजन में से कुछ आवाज़ आता है, बहुत ही ज़्यादा आवाज़ आता है, खड़खड़ जैसा आवाज़ करता है। तो वो आवाज़ मैं आपको सुनाता हूँ और साथ में ही हम खोल कर भी देखेंगे आखिर वो आवाज़ क्या चीज़ का है। तो चलिए पहले मैं आपको आवाज़ सुनाता हूँ। ये victor 3 valve वाली बाइक है। तो आप आवाज़ शायद सुन पा रहे होंगे, खटखट खटखट जैसा आवाज़ करता है, धक्का जैसा मारता है ये। तो इसके लिए हमें क्लच का कवर खोलना है, साथ में बाद में हम देखेंगे उसका मैग्नेट का कवर खोल के। हो सकता है कि क्लच का हाउसिंग कट का जो रबड़ है वो कट गया हो, या फिर कोई भी क्लच का बोल्ट लूज हो, दोनों में से, या फिर उस साइड का मैग्नेट वाला बोल्ट लूज हो। तो मुझे कंफर्म पता नहीं है अभी कि इसमें दिक्कत क्या है। मैं क्लच कवर को खोलता हूँ, फिर मैं दिखाता हूँ आपको अंदर। मैंने इस साइड का कवर खोला तो मैं देख रहा हूँ कि इसका जो क्लच हाउसिंग है पूरा काफ़ी ज़्यादा इसमें प्ले है। ये देखिए,
तोरा जब मारल करो जब बाहर
जबकि इतना ज़्यादा प्ले नहीं रहता है किसी भी बाइक का। अब देखते हैं इसे खोल कर, मेरे हिसाब से इसी की आवाज़ है। ये मैंने इस बार स्टार सिटी का बंसल कंपनी का टूल्स लेकर आया दिल्ली से, ये वही है। इससे पहले मेरे पास स्टील का है, तो ये स्लिप कर जाता है अक्सर। चाकू दिखो। अब दोस्तों यहीं से आप पता लगा सकते हैं, इसमें देखिए कि कितना सारा कचरा है। एक ये जो देख रहे हैं ये सब जो है ये एल्युमिनियम का चूर है। ये सब कचरा, ये सब जो है चमक चमक रहा है, इसका मतलब है कि ये एल्युमिनियम है, इसी का पार्ट घिसा हुआ है ये। तो इसे फटाफट मैं खोलता हूँ और दिखाता हूँ कि इसमें क्या दिक्कत हो गई आखिर, जो इतना ज़्यादा परे दिख रहा है। तो कंफर्म है कि हाउसिंग में ही दिक्कत है। यहाँ देख सकते हैं कितना ज़्यादा कचरा है इसके ऊपर।
देखिए ये जो बुश लगा हुआ है बीच में, ये काफ़ी ज़्यादा पले हो चुका है। अंदर में क्या होता है, हाउसिंग के अंदर एक बुश ठोका गया होता है, यही बुश घिस गया है, पूरे तरीके से ख़त्म हो चुकी है और इन्हीं की वजह से ज़्यादा पले हो गया और पले होने की वजह से ये आवाज़ कर रहा है खड़खड़ जैसा, काफ़ी ज़्यादा आवाज़ कर रहा है, वाइब्रेट कर रहा है इंजन। तो मुझे इसे ही चेंज करना पड़ेगा, चाहे तो मुझे इसका बुश लगवाना पड़ेगा या फिर पूरा पूरा जो क्लच का हाउसिंग है ये वाला सिल्वर वाला पार्ट, हमें इसे चेंज करना पड़ेगा। तो यहीं से ये दिक्कत आ रही है, ठीक है। अगर आपको ये हाउसिंग पूरा मिल जाता है नया तो आप लगवा लें। बाकी मैं एक चीज़ और देख रहा हूँ कि इसको कोई खोला था क्या?
हाँ नहीं, वही खाली मोबिल चेंज करवाए थे।
खोला था कोई इसको?
मोबिल चेंज करवाए वही, और कोई काम नहीं हुआ।
अच्छा देखिए, आप देखिए इस चीज़ को। तो अगर आप इसका मतलब है कि मेरे से पहले कोई खोला होगा।
हाँ, उससे पहले खोला था वही बोरियों में ही।
देखिए कितना मतलब ये है, उसको समझ में नहीं आया इस चीज़ को। आइए ना इधर बताते हैं। ये बूश जो है ना आपस में फ्री रहता है, ये बूश इसमें फ्री रहता है।
हाँ
और उसको दिमाग में क्या आया कि अगर लूज है, पहले भी लूज हुआ होगा, तो थोड़ा इसके ऊपर वेल्डिंग मरवा दिया।
हाँ
वेल्डिंग मरवाने के बाद क्या किया, सोचा कि ये टाइट हो जाएगा इससे और ये फ्री घूमने लगेगा। तो असल में हमको इस बूश को इस पर नहीं घुमाना है, हमको इसे इस क्लच हाउसिंग के अंदर घुमाना है। कंपनी का ये भी यही सोच है कि नहीं है। इसमें अलग से जब बूश लगा हुआ है तो वही वेल्डिंग जो कर दिया ना, तो इससे ज़्यादा और कसा आ गया।
हाँ, वही बोरियों में एक बार उससे पहले खोला था।
यहाँ पे देखिए गलती क्या किया है इन्होंने, मतलब एक मिस्त्री ने, कि पहले भी उसको लगा हुआ कि ये ज़्यादा पले है, थोड़ा पले होगा उस समय, तो उसने क्या किया कि इसमें वेल्डिंग करवा दिया, थोड़ी बहुत इस पर वेल्डिंग मरवा दिया कि मैं इस बुश को इस हाउसिंग से टाइट कर दूंगा और जब ये हाउसिंग से टाइट हो जाएगी तो ये बुश तो इसके अंदर फ्री घूमेगा, ये बुश फ्री घूमेगा। लेकिन कंपनी क्या करता है, कंपनी के तरफ से जो फिटिंग है, इसका जो कनेक्शन है, इसका कंपनी इसको जो देता है, ये बुश और ये क्लच हाउसिंग से जो जुड़ा रहेगा, ये बुश ही घूमना चाहिए। ये बुश घूमना चाहिए, ठीक है। और ये बुश जो है इसके ऊपर मतलब थोड़ा सा जाम रहता है, हालांकि ये अगर लगाएंगे तो ये फ्री ही रहेगा, लेकिन जब भी घूमेगा तो ये इस शाफ्ट से ये बुश नहीं घूमेगा। इस समय क्या होता है, ये इस क्लच हाउसिंग से ये बुश घूमता है, ठीक है, क्लच हाउसिंग से। तो उसके दिमाग में आया कि इसको मैं टाइट कर दूंगा तो ये दोनों आपस में टाइट हो जाएगी और पले बंद हो जाएगी। अब परेशानी इस बात की है कि मुझे क्लच हाउसिंग कहाँ से मिलेगा और ये बुश भी ख़राब हो चुका है, ये मैं कैसे करवा पाऊँगा। अब इसके ऊपर मुझे काफ़ी ज़्यादा दिमाग लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो सीधा हम यहाँ से चलेंगे दोस्तों अब मोहनपुर हफीज़ भाई के पास, और हफीज़ के अलावा ये कोई नहीं कर सकता है। मुझे उम्मीद है कि उसके पास कोई ना कोई इसका सोल्यूशन निकल ही जाएगा, ठीक है। चाहे तो मुझे क्लच हाउसिंग ये पूरा पूरा कटोरा चेंज करना है, जो अगर इसके साथ ये बुश लगा हुआ आता है तो ठीक है, वरना अगर ये अलग से आता है तो अलग से हम लगवाएंगे, या फिर साथ में इसके साथ ही हम देखेंगे इस बुश का क्या करना है, वो जो कहेगा वही हमें करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये कहना है कि आप इसे रहने दो और मैं दूसरा दे देता हूँ आपको, इसे लगा लेना। तो मुझे इसे लगाना, ये भी TVS का ही है, लेकिन किस गाड़ी का वो पता नहीं मुझे। थोड़ा अंतर जो हमें लग रहा है, डिफरेंट जो लग रहा है, वो थोड़ा सा इसका जो पेनियन है वो बड़ा साइज़ है और इसका जो पेनियन है वो छोटा साइज़ है, लेकिन इसका जो लीवल है ये इस बुश की वजह से मिल जाता है, तो इससे बड़ा छोटा से कोई बड़ी बात नहीं है। और ये जो है ना, ये थोड़ा ऊंचा है, ये जो बुश देख रहे हैं ये ऊंचा है और ये नीचा है, तो इसको कटिंग करके इसके साइज़ का वो बना देंगे। और साथ में इसका जो बुश था उसी बुश को घिस के थोड़ा फिनिशिंग करके इसमें लगा देना है। तो देखता हूँ क्या कर रहे हैं ये, क्योंकि ये नया नहीं मिल रहा है मुझे। इसको लगा के इसके ऊपर मेरे ख्याल से इस पर कोई रेती वगैरह का इस्तेमाल करके इसको चिकना कर देगा, ये इसके बराबर कर देगा। तो ये काम हो चुका है। ये नया तो नहीं मिला मुझे, मैं शोरूम गया था, ये चीज़ें नहीं मिली मुझे। अब देखिए ये पुराना वाला ही मुझे लेना पड़ा, ये TVS का ही है, ये सब ठीक है, क्लच हाउसिंग वगैरह ठीक है। इसका जो बुश था पुराना वाला, उसी बुश को क्लीन कर दिया उन्होंने, बिल्कुल चिकना कर दिया है, और ये इससे ये फ्री हो चुका है। और साथ में इधर जो बड़ा था थोड़ा कटिंग करके इसके साइज का बना दिया। अब मैं इसे उसमें लगा कर देखूंगा कि दोनों में क्या अंतर होता है, ठीक है। ये मैंने निशान लगा दिया।
तो मैं ये देख रहा हूँ, ये बिल्कुल सेम साइज है, ये बिल्कुल सेम साइज है, ना छोटा है ना बड़ा है। जितना साइज़ का ये था उतना ही साइज़ का ये भी बन गया है। अब मुझे ये देखना है कि इसका ये पीछे वाला पार्ट इसमें सटेगा क्या होगा, वो हमें देखना है। तो उसके लिए मैं आपको बता दूं, जैसे कि मैंने कहा था कि इसका जो गरारी है दोनों में अंतर है। ये देखिए, ये जो गरारी टी जो देख रहे हैं ये दोनों में अंतर है। अब अंतर जो है ये बड़ा है और ये छोटा है। तो इसका जो लीवर है देख सकते हैं थोड़ा क्या है इसमें, क्या है कि इसका गरारी छोटा है, लेकिन ये ऊपर जो देख रहे हैं ये बूस्ट टाइप, मतलब ये ओवर पार्ट इसका, इसके वजह से इसका लेवल पे आ जाता है, ठीक है। तो इससे कोई दिक्कत नहीं है, ये बिल्कुल ठीक है, मैं देख रहा हूँ। उसके बाद इस प्लेट, दोनों प्लेट को हम देखेंगे तो ये भी बराबर आ जाता है, किसी भी तरीके से ये उसमें टच नहीं करेगी, ये मुझे पता है। इसे लगा के फिर मैं स्टार्ट करके इसकी आवाज़ सुनाता हूँ आपको। अब देखिए ये नहीं हिलता है, जैसे पहले ये हिल रहा था, नज़दीक करो तो काफ़ी ज़्यादा पहले ये हिल रहा था, अब थोड़ा हिलता है, इतना तो हिलेगा ही। ये जो हिल रहा है इसका अंदर जो बूस्ट लगा हुआ है, जो शाफ्ट से जुड़ा हुआ है, वो शाफ्ट और बूस्ट मिलके हिलता है। चलिए स्टार्ट करके मैं आपको दिखाता हूँ। तब आवाज़ इसका ठीक हो चुका है, पहले से आप देख सकते हैं कि आवाज़ में कितना बदलाव आई है। काफ़ी ज़्यादा पहले वाइब्रेट कर रहा था इंजन और यहाँ से खड़ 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 जैसा आवाज़, मोटा आवाज़ आ रहा था, लेकिन अब यहाँ से बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही है।